बूर्णिंग आप सभी का मेरे यूटूब चैनल पर स्वागत है मैं आज आपको लोग की में अच्छी पैदाव लेने के लिए होमेड फटिलाइजर बता रहे हूं जो सभी के गरूमे अवेलेबल उने वाला फटिलाइजर है जिसको वेस्ट समझ कर फैंक देते हैं या अनिकाई यूज कर लेते हैं तो वेस्ट ये रहे इसमें यूज करें तो इससे अच्छी फ्लावरिंग होगी और अच्छी फ्रूटिंग भी होगी ये तूरही है लोग क कोई सा भी किसी में बढ़ सकते हो उसके लिए चाहिए आपको लसी जो लगबग दो या तीन दिन की जो खटी लसी हो जाती है बटर मिल्क या चाच जो भी आप होते हैं वो लेकर और एक चमचा आपको चाहिए काला नमक जैसे आपने एक लिटर लसी लिए तो उसके अंदर एक टी स्पून काला नमक ले लिए और फिर इसको अच्छे से गोल कर 20 आवर के लिए रख देना से यह वैसे आप मार्केट से खरीदना साओ काला नमक है तो इसका जो ठो से पत्थर जैसा मिलता है तो आप इसको पीस कर और फिर इसमें असानी से गोल सकते हो त्योंकि जब अब इसका पीस मिलता है तो वो गोल न थोड़ा मुश्किल रहता है तो इस तरह से इसको बारे के पाउडर बना कर और मार्केट में पाउडर बनावा मिलता है और इसको आप पाउडर गर पे बना कर और फिर इसको इसमें अच्छे से मिला लो और मिलाने के बाद इसको 24 आ लगते हैं गरमोने पर उइंदर पर असमें उसिस तरह से इसमें काला नमक मिलाने पर यह उपधाने है इसके अंदर और काफी ऐसे लाक्ष कॉस्ट आ therapists लाने को इंदर लगता उप नहीं एक द़र दो सोलिस्थो मारे निवाडियो जाता है फिर तो रही की हो और ब् एक बार solution मना कर और एक बार डाल दिया उसके बाद आप इसको लगभग 15 दिन के अंतराल पर वापस इसको अप्लाई कर सकते हो यह देख सकते हो मैंने इस लोग की बेल से इतने लोग किया तोड लिए और इसके बाद इसमें अप्लाई कर रही हूं क्योंकि जब इन जो बेल ह इन में से इन वेजिटेबल के हारवेस्टिंग कर लेते हैं उसके बाद इसमें काफी पोसन की कम्या आ जाती है इतनी काफी जो वेजिटेबल मिल जाती है उसके बाद तो उसमें फटिलाइजर अपलाई करना काफी जरूरी होता है जिसे वह अच्छी पहले जैसी ग्रोथ कर स अच्छी फ्रूटिंग कर सकें तो उसके लिए सबसे बैस्ट सोलिशन यह है यह जब काला नमा के और लसी मिलते हैं तो यह एक अच्छा फटिलाइजर बनता है और फिर लोकी की बेल में डालने से इसमें फिमेल फ्लावर की संक्या बढ़ती है और जो फ्रूट्स आये हुए है वेजिटेबल आयों है उनकी साइज बढ़ी हो जाती है और काफी संक्यामिस के वेजिटेबल आती है यह सबसे बैस्ट सोल्यूसन है इनकी अच्छी फ्लावरिंग लेने का अच्छी फ्रूटि लेने का और यह फ्लावरें ड्रोप की प्रोब्लम है तो वह भी दूर हो प्रोब्लम है क्योंकि यह सुल्यूसन है इसके लिए सबसे बैस्ट रहता है इसका ऐसा ही कोई को मेने संब बनता है कि लोगी की बेर में लसी डालो और अच्छी फ्लावरिंग फ्रूटिंग पाओ उसे जो हम लसी को पीते हैं तो हमारे स्वास्ते के लिए बच्छी होती उसी तरह से इसमें वेच्छी रहती है इसमें कैल्शिम की मातरा भी रहती है तो वेजिटेबल में कैल्शिम की जो कमी रहती है उसको पूरी कर देती है इसे लोगी की जहां भी रूट लगी है उसके अंदर आप जैसे इसको डायरेक्ट इस तरह से अप्लाई करना चाहो त जितना आपने लसी लिया're उसी के बराबर है quantity में आप पानी लेकर और दोनों को मिक्स करके और फिर विसको पुराइक कर सकते हो और आपके पास लसी काफी अच्छी मात्रा में दो आप है इसको एक लिटर एक वेल में डाल दो जिसे इस तुक्ष में गोबर की खाड डालने से में इसमें जो भी कोई पूशन की कम्या जाती है वो पूरी हो जाती है और फिर यह बेल लगातार अच्छी फ्लावरिंग फ्लूटिंग देती रहती है नहीं जैसे एक बार फ्लूट्स की हार्वेस्टिंग कर लिए उसके बाद है इसम पर आप इसको प्लाई कर सकते हो और यह जो बर में कंपोस्ट है या गोबर की खाद है जो भी आपके पास अवे लिबला उसको जरूर आना जिसे आपकी बेल लगाता है लग बग चार पास मेनों तक है अच्छे से फ्लावरिंग और फ्रूटिंग देती रहेगी और आप इन काफी लोग क्या रखिए जो मैं आपको दिखा रहे हूं यह देख सकते हो काफी लोग क्या रखिए अभी और काफी मैंने तोड़ भी लिए हैं तो जो भी बेल है उसके अच्छे से केर करो और वैसे यह जो खे तुमें ग्रोव की जाती है बेल उसमें जब इन्हें पांच से लीप आजाती है उसके बाद थ्रीजी कटिंग भी कर देनी चाहिए जैसे शुरू के तीन लीप होती है उनको कट कर देना चीजर्स की मुदद से जिससे इन पोदों की ग्रोथ अच्छी बड़े और फिर उनमें अच्छी फ्लावरिंग और फूरिटिंग हो जब छोटा ख़ए कृटिंग और इसमें भी सफ़लाएं भी अच्छी रहनी चाहिए कie क्योंकि जब पानी की खाया पॉल्ज़ी हो पहला आप जाद रहती है कर्मिय में यह जीदा नीराजिद्ग और भी के जरुदगत नहीं होती है क्योंकि जब ईससे और बार बार में धाल की जल शकता है तो इसमें लगवागे मैं नेबर के बाद इसमें फट निराई गुड़ाई हो करनी चाहिए वैसे आप विट्स निकाल सकते हो आतों से और इसमें अच्छे सजाई करो अच्छा फटी लाइजर डालो और अच्छी ग्रोथ पाऊ यह वीडियो अच्छी लगे तो और आप भी अपने जो भी वेज़ी टेबल कर रखे है उसकी अच्छी केर करो और अच्छी इल्ड पाऊ अच्छी निफिट पाऊ